नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, मैं पूजा अग्रवाल, कक्षा दस, विषय सामाजिक विज्ञान में पाठ पंद्रह, आर्थिक विकास को लेकर इस वीडियो में आपके समक्ष उपस्थित रही हूँ। मित्रों, हमारा आज का जो चैप्टर है इस वीडियो में वो है आर्थिक विकास। तो हमारा भारत देश जो है वो विकसित है या विकासशील? आर्थिक विकास का ये जो पाठ है वो दसवीं की एसएस की किताब में, सामाजिक विज्ञान की किताब में क्यों रखा गया? तो आर्थिक विकास क्या होता है, किस तरह होता है, तो इस सब की व्याख्या, परिभाषा मैं आपको इस पाठ में समझाऊँगी। तो इस पाठ को आपको बहुत ही ध्यान से देखना है और समझना है। परीक्षा के दौरान इस पाठ में से कई महत्व के प्रश्न आते हैं और आगे भी इस पाठ के अंदर जो भी कुछ महत्व के मुद्दे हैं वो आपको भविष्य में भी काम आ सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आर्थिक विकास की व्याख्या और उसके बाद संक्षिप्त में आपको जानकारी देते हुए आगे चर्चा करूँगी। तो मित्रों, हमारा जो आज का इस वीडियो में पाठ है आर्थिक विकास। आर्थिक विकास अर्थात क्या? आर्थिक विकास का यह मुद्दा जो है वो इस पाठ के अंदर क्यों रखा गया? तो आप लोग जानते हैं कि आर्थिक विकास ये जो पाठ है वो वैसे तो अर्थशास्त्र यानी कि जो विषय आता है अर्थशास्त्र, एक आर्थिक यानी पैसों के मामले में जो जिस तरह देश के अंदर चल रहा होता है, देश किस तरह चलता है और अपनी जो राष्ट्र की आवक है, देश की जो आवक है वो किस तरह कहाँ से आती है, उसके बारे में ये सब पाठ के अंदर जानने का है। तो सबसे पहले हम आर्थिक विकास के मुद्दे को मैं समझाते हुए आपको बता दूँ कि इस पाठ में आर्थिक विकास का मुद्दा जो है वह क्यों महत्व का है। तो विद्यार्थी मित्रों, हम सब जानते हैं कि देश के अंदर या पूरे विश्व के अंदर कोई व्यक्ति सभी सभी व्यक्ति पैसे वाले नहीं हैं कि सभी गरीब भी नहीं हैं। कुछ व्यक्ति ऐसे हैं जो भौतिक सुख सुविधाएँ वाला, भौतिक सुख सुविधाओं वाला यानी कि उनके करोड़ों के घर हैं, बिजनेस चल रहे हैं, अच्छे खासे उद्योग धंधे हैं, उनके पास पैसा है, सभी ख्वाहिशें पूरी करने के लिए उनके पास सब कुछ है, यानी उनकी सुबह ही अलग तरीके की होती है। और कुछ वर्ग ऐसा है यानी कुछ जात ऐसी है या कुछ लोग ऐसे हैं जिनकी सुबह एक संघर्षमय जीवन लेकर शुरू होती है, यानी जैसे ही सुबह उठे नहीं कि वैसे ही मजदूरी करना, वही काम पर जाना, पैसे मिले तो ठीक या काम मिला तो ठीक। तो ऐसा भी वर्ग है जो हमारे देश में है अभी भी, या तो विश्व के कई देशों के अंदर है। तो इसी तरह यहाँ पर हम इस मुद्दे को लेकर क्यों आए हैं आर्थिक विकास के हमारा जो भारत देश है उसमें कई वर्ग, कई लोग ऐसे हैं, या तो एक वर्ग ऐसा है गरीब वर्ग जिसे हम कहते हैं, तो ऐसा वर्ग भी है कि जिसे हम एक कल्पना नहीं कर सकते। तो ऐसे वर्ग के कारण हमारा देश जो है वो आर्थिक तरीके से, यानी कि कहते हैं ना कि अमेरिका है, चीन जो है, जापान है, ये सब विकसित देश है जिनका विकास बहुत ही अच्छे से हो गया है। या तो फिर उन लोगों के पास इतनी टेक्नोलॉजी है, इतना पैसा है कि वो हर एक व्यक्ति को अच्छी तरह से बोलते हैं प्रति व्यक्ति आय, सबकी आवक है, आमदनी जो है वो बहुत ही अच्छी है। परंतु हमारे देश में कहीं ना कहीं ऐसी कहीं खामी है या तो कहीं ना कहीं ऐसी कुछ क्षति है जिसके कारण हमारा देश जो है वो अभी विकसित ही, विकसित हुआ नहीं है, अभी भी विकासशील है। तो ऐसे वर्ग के कारण ये मुद्दा यहाँ पर आज बहुत ही आवश्यक है आपको जानना कि आर्थिक विकास अर्थात क्या। तो यहाँ पर हम देखते हैं सबसे पहले कि प्रत्येक व्यक्ति की हर सुबह अलग अलग होती है, जैसा कि मैंने आपको बताया कि हर एक व्यक्ति की सुबह जो है वो ना ही सुख वाली, सुख चैन वाली या तो जो चाहिए उसको वो हर सुबह मिल जाए ऐसी नहीं होती। कुछ वर्ग ऐसा है जो अमीर वर्ग है और कुछ वर्ग जो है वो गरीबी में जीता है। तो कुछ लोग भौतिक सुख सुविधाओं से भरपूर जीवन व्यतीत करते हैं, परंतु विश्व की अधिकांश जनसंख्या जीवन अस्तित्व टिकाए रखने के लिए संघर्ष करती है। जैसा कि यहाँ पे मैंने आपको बताया कि संघर्ष करना कुछ लोगों के अभी भी जीवन में एक महत्व का, बोलते हैं ना कि महत्व का प्रश्न है। गरीब के रूप में पहचाने जाने वाले इन लोगों के लिए भौतिक सुख सुविधाएँ या आराम एक कल्पना का विषय है। यानी जो लोग गरीब हैं, गरीबी रेखा के नीचे जी रहे हैं, जिनके लिए सुख सुविधाएँ क्या हैं, या तो हमारे घर के अंदर जो एलईडी टीवी है, फ्रिज है, जैसे जो लग्जूरियस आइटम हमारे घर के अंदर है, तो ऐसे जो गरीबी वर्ग के लोग हैं उनके लिए तो ये सब चीज़ों की कल्पना करना एक विषय बन जाता है। सिर्फ वो कल्पना ही कर सकते हैं, उसका आराम या सुख पा सकते नहीं है। तो ऐसी परिस्थिति में ऐसी ऐसी परिस्थिति किस तरह उत्पन्न हुई, क्यों उत्पन्न हुई, तो इस परिस्थिति से बाहर कैसे निकला जाए, तो उसकी जो पूरी एक मुद्देवार जो बोलते हैं ना कि एक पूरा परिपत्र तैयार किया जाता है, तो आदि ऐसे प्रश्नों के उत्तर हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम देखेंगे आर्थिक विकास अर्थात क्या, आर्थिक विकास का अर्थ क्या होता है। तो देखते हैं कि आज के युग में, आज के आधुनिक युग में विश्व का प्रत्येक देश विकास के लिए प्रयत्न करता है, चाहे अमेरिका हो, जापान हो, इजराइल हो, कनाडा हो या कोई भी देश हो, चाहे हमारा भारत ही क्यों ना हो। तो सभी देश किसके लिए प्रयत्न करते हैं कि हमारा देश जो है वो विकासशील नहीं परंतु विकसित हो। देश हर एक देशों के कंपैरिजन में या समानता में सबसे आगे हो। तो हर एक देश विकास के लिए प्रयत्न करता है, परंतु विकास मात्र आर्थिक ही नहीं, अनेक पक्षों वाला सामाजिक परिवर्तन की प्रक्रिया है।
आर्थिक विकास यह किसी भी देश की राष्ट्रीय आय में होने वाली सतत वृद्धि दर्शाता है। तो आर्थिक विकास यह किसी भी देश की राष्ट्रीय आय राष्ट्रीय आय अर्थात क्या? यानी कि राष्ट्र के अंदर जो आवक या तो जो आय है, यानी कि समझो कि सरकार के पास पैसा कहाँ से आता है, राष्ट्र की आय में वृद्धि कब होती है? तो जैसे कि ये जो बिजली का बिल है, बड़े-बड़े उद्योग धंधे हैं, कंपनी है, फिर जो खेती पालन है, पशुपालन है, जो मत्स्य उद्योग है, तो ये सब जो उद्योग धंधे होते हैं या बिजली की या तार की व्यवस्था है, यहाँ से संदेशा जैसे ही पहुँचता है तुरंत ही हम पहले के समय में देखो पत्र व्यवहार का चलता था, परंतु अभी टेक्नोलॉजी की सुविधा के कारण आज वो पत्र व्यवहार से हम लोग थोड़ी टेक्नोलॉजी यूज़ करते हुए आज ये सोशल मीडिया का ज़्यादा उपयोग कर रहे हैं। तो ये जो कंपनियाँ हैं तो उससे हमें क्या होता है, ये जो कंपनियाँ अगर अच्छी तरह से चलेगी, इनके पास ज़्यादा पैसा होगा, इनकी आवक अच्छी होगी, तो राष्ट्रीय आय में वृद्धि होगी। यानी कि अगर ये उद्योग धंधे अच्छे चलेंगे, खेती पालन हुआ या पशुपालन हुआ या उद्योग कोई भी हुआ या कोई कंपनी हुई, तो वो जो टैक्स है या तो कुछ भी जो भी कुछ कमाएँगे उससे थोड़ा हिस्सा सरकार को जाता है। तो इसी तरह जो है राष्ट्रीय आय में क्या होगी, वृद्धि होगी। तो राष्ट्रीय आय जो है वो आर्थिक विकास, राष्ट्रीय आय में सतत वृद्धि होना वो एक आर्थिक विकास है। तो कहीं ना कहीं हमारे देश में राष्ट्रीय आय में कमी है, जिसके कारण आज हमारा देश जो है वो विकसित नहीं परंतु विकासशील है। तो देखते हैं आर्थिक विकास अर्थात क्या। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि देश की राष्ट्रीय आय में सतत वृद्धि आना, वृद्धि होना, जैसे कि मैंने आपको बताया कि सतत वृद्धि होना राष्ट्रीय आय में, कि उद्योग धंधे हैं, कंपनियाँ हैं, मत्स्य उद्योग है या पशुपालन है या खेती उद्योग है, तो जिससे सरकार को ये सब उद्योग धंधे जो है वो अच्छे चलेंगे तो सरकार को उनसे लाभ होगा, और सरकार को लाभ होगा, लाभ होगा तो उससे राष्ट्रीय आय में क्या होगी, वृद्धि होगी। तो इसी तरह राष्ट्रीय आय में सतत वृद्धि होना वो एक राष्ट्र आर्थिक विकास है। अगर राष्ट्रीय आय में वृद्धि हुई तो हमारे देश का जो विकास है वो बहुत ही अच्छा होगा। दूसरा देखते हैं कि देश की प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि होना। प्रति व्यक्ति आय यानी कि हर एक घर के अंदर हर एक व्यक्ति की आय जो है, महीने की हो या साल की हो, उस आय में सतत वृद्धि अगर होगी तो राष्ट्रीय आय में वृद्धि होगी, या तो राष्ट्रीय आय में वृद्धि होगी तो प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि होगी। यानी कि हर एक घर के अंदर या हर एक व्यक्ति की जो आय है महीने की, अगर वो अच्छे से आ, काम करेगा तो उसकी जो सैलरी है या पगार है उसमें बढ़ावा होगा और सामने कंपनी को भी फ़ायदा होगा और कंपनी को फ़ायदा होगा तो उससे सरकार को फ़ायदा होगा और सरकार से क्या होगा, हमारी राष्ट्रीय आय में वृद्धि होगी और हमारे देश का जो विकास है वो बहुत ही अच्छे से होगा। तो इसी तरह प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि होना वह भी एक आर्थिक विकास है कि अगर प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि होगी तो राष्ट्रीय आय में वृद्धि होगी और राष्ट्रीय आय में वृद्धि हुई तो आर्थिक विकास जो है वह देश का बहुत ही बखूबी तरीके से होने वाला है। तो लोगों के जीवन स्तर में सुधार होना तो अगर लोगों का जीवन स्तर यानी जो वर्ग गरीबी रेखा के नीचे जीवन जी रहा है तो उनका जीवन स्तर जो है अगर उसमें सुधार आया, वो वर्ग जो अभी बिल्कुल खाने के खाने पीने के जिसके पास पैसे नहीं हैं या तो वो दो टाइम पेट भर के नहीं खा पा रहा है तो ऐसे व्यक्ति का जीवन स्तर में अगर सुधार होगा तो हमारा आर्थिक विकास जो है वो बहुत ही देश का अच्छा होगा। तो इसी तरह इस बात को आर्थिक विकास कहा जा सकता है। तो मित्रों, यहाँ पर आर्थिक विकास की जो व्याख्या है वो याद रखनी है। और आर्थिक विकास अर्थात क्या? तो राष्ट्रीय आय में सतत वृद्धि होना, प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि होना और लोगों के जीवन स्तर में सुधार लाना। तो ये जो है वो बहुत ही महत्व के मुद्दे हैं, तीनों तीन वो आपको नोट करने हैं और याद भी रखने हैं, एग्ज़ाम में आपको बार बार पूछे जाएँगे। देश की कुल आय को राष्ट्रीय आय कहा जाता है। कुल आय, जैसे कि मैंने आपको बताया कि कोई भी देश के अंदर जितने भी उद्योग धंधे कंपनी वगैरह चल रही हैं, पशुपालन उद्योग या खेती उद्योग जो भी चल रहा है पूरे देश के अंदर, अगर वो सही ढंग से या अच्छी तरीके से अगर आय उसको मिल रही है या पैसा वो कमा रहा है तो उसी पैसों से सरकार को लाभ होगा और उसी तरह हमारा देश जो है वो विकास की ओर आगे बढ़ेगा। तो देश की कुल आय को राष्ट्रीय आय कहा जाता है और देश की कुल राष्ट्रीय आय को, यानी कि जो राष्ट्रीय आय है, समझ लो कि एक करोड़ राष्ट्रीय आय है तो उसकी देश की कुल जनसंख्या से विभाजित करने पर प्रति व्यक्ति आय प्राप्त होती है। प्रति व्यक्ति आय कैसे प्राप्त होगी? तो राष्ट्रीय आय जो है उसको कुल जनसंख्या, यानी हमारे देश की जो 130 करोड़ जनसंख्या है, 120 या 130 करोड़ जो जनसंख्या है उससे विभाजित करेंगे तो प्रति व्यक्ति आय हमें प्राप्त होगी। तो जबकि जीवन स्तर में लोगों को प्राप्त होने वाली सुविधाएँ, जीवन स्तर में लोगों को प्राप्त होने वाली सुविधा कौन कौन सी? तो अनाज, कपड़ा, शिक्षा, स्वास्थ्य, वाहन व्यवहार की सुविधा, तथा आवास की यानी कि रहने की सुविधा का समावेश होता है। जैसे कि हमने यहाँ देखा कि लोगों के जीवन स्तर में सुधार होना, जिन जिस किसी के पास बच्चों को पढ़ाने के लिए पैसे नहीं है या नए कपड़े या अच्छे कपड़े पहनने के पैसे नहीं है, कपड़े नहीं हैं या तो फिर अपने ही स्वास्थ्य के लिए दवाई करवाने के लिए पैसे नहीं है तो अनाज, कपड़ा, शिक्षा, स्वास्थ्य, वाहन, व्यवहार तथा आवास की सुविधा का समावेश होता है। तो ये सब में जो सुधार आएगा तो हमारे देश में अपने आप ही देश का विकास जो है वो बहुत ही अच्छे से होगा। तो भारत में आज़ादी के बाद राष्ट्रीय आय राष्ट्रीय आय और प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि होने से अनाज, कपड़ा, बिजली, शिक्षा, स्वास्थ्य, आवास आदि सेवाओं का उपयोग और सुविधाओं में वृद्धि हुई है। पहले की तुलना में उपर्युक्त आवश्यकताएँ अच्छी तरह संतुष्ट होती है, अतः कहा जा सकता है कि भारत में आर्थिक विकास हो रहा है। जो पहले चाहे सौ साल हो कि पचास साल पहले जो भारत की स्थिति थी, उससे आज भारत की स्थिति को अगर देखा जाए तो प्रति व्यक्ति आय और राष्ट्रीय आय, आज़ादी के बाद उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद हमारी जो राष्ट्रीय आय है उसमें वृद्धि होगी। मैंने पहले ही आपको बताया कि अगर राष्ट्रीय आय में वृद्धि होगी तो समझ लेना कि प्रति व्यक्ति आय यानी कि व्यक्ति, एक व्यक्ति की आय यानी बढ़ेगी तो राष्ट्रीय आय भी बढ़ने ही वाली है। अगर राष्ट्रीय आय बढ़ेगी तो समझ लो कि प्रति व्यक्ति आय बढ़ी है तभी राष्ट्रीय आय में वृद्धि हुई है। तो भारत में आज़ादी के बाद राष्ट्रीय आय और प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि होने से अनाज, कपड़ा, बिजली, शिक्षा, स्वास्थ्य, आवास आदि सेवाओं का उपयोग और सुविधाओं में वृद्धि हुई है। पहले की तुलना में उपर्युक्त आवश्यकताएँ अधिक अच्छी तरह संतुष्ट हुई है, तो इसीलिए कहा जा सकता है कि भारत में आर्थिक विकास हो रहा है। तो देखते हैं कि भारत की राष्ट्रीय आय, तो भारत की राष्ट्रीय आय 2011-12 में 15-16 के भाव से कितनी थी? सत्तासी हजार सत्तासी लाख छत्तीस हजार जीरो उनचालीस करोड़ इतनी थी, जबकि जो बढ़कर पंद्रह सोलह में कितनी हुई? ग्यारह बारह में कितनी थी? सत्तासी लाख छत्तीस हजार जीरो उनचालीस करोड़, जो बढ़कर पंद्रह सोलह में कितनी हुई? एक करोड़ पैंतीस लाख सड़सठ हजार एक सौ बानवे करोड़। यानी इतना जो बढ़ावा हुआ है इस राष्ट्रीय आय में, तो यह देखकर हमें लगता है कि हमारा भारत जो है वो अभी विकासशील है, यानी विकास की ओर आगे बढ़ रहा है। तो अब हम देखेंगे आर्थिक वृद्धि और आर्थिक विकास के बीच में क्या अंतर है। तो आर्थिक वृद्धि अर्थात क्या और आर्थिक विकास के बीच में क्या अंतर है। तो देखते हैं सबसे पहले कि विकास की प्रक्रिया के आधार पर तो आर्थिक विकास गुणात्मक और आर्थिक वृद्धि जो है वो परिणात्मक है। आर्थिक विकास गुणात्मक, यहाँ पे हमने क्या देखा कि 2015-16 में यहाँ पे हमने क्या देखा कि 2011-12 में सत्तासी लाख छत्तीस हज़ार जीरो उनचालीस करोड़ थी, जो बढ़कर क्या हुई पंद्रह सोलह में एक करोड़ पैंतीस लाख सड़सठ हज़ार एक सौ बानवे करोड़। तो क्या हुआ उसमें गुणा, यानी कि वो डबल हुई, बराबर। तो इसी तरह गुणात्मक है आर्थिक विकास और आर्थिक वृद्धि जो है वो परिणात्मक है। परिणात्मक यानी कि अच्छे परिणाम हमें लाकर देती है। तो आर्थिक विकास यह प्रथम अवस्था है, जबकि आर्थिक वृद्धि आर्थिक विकास के बाद की अवस्था है। अगर आर्थिक विकास होगा तो आर्थिक वृद्धि होगी, यानी कि जैसे कि समझ लो कि किसी व्यक्ति की आय हर महीने पाँच हज़ार है, जो बढ़कर ग्यारह बारह में पाँच हज़ार है, जो तेरह चौदह में बढ़कर दस से पंद्रह हज़ार हो गई, तब क्या होगा? वो व्यक्ति जो पाँच हज़ार में जीवन जी रहा था वो क्या पंद्रह हज़ार में वैसे ही ज़िंदगी जिएगा? नहीं। तो उसमें क्या होगा, उसकी जो रहने करने की जो रीत है उसमें थोड़ा बहुत चेंजेस आएगा, परिवर्तन आएगा। तो क्या हुआ, ये आर्थिक वृद्धि हुई तो यानी पैसा में वृद्धि होने से वो हमें कुछ नए परिणाम ला के देगा। तो इसी तरह जबकि आर्थिक वृद्धि आर्थिक विकास के बाद की अवस्था है। तो देखते हैं कि अर्थतंत्र में होने वाले परिवर्तन के आधार पर, यहाँ हमने विकास की प्रक्रिया के आधार पर देखा, अब अर्थतंत्र में होने वाले परिवर्तन के आधार पर, तो अर्थतंत्र में होने वाले नए संशोधनों के आधार पर उत्पादन में होने वाली वृद्धि आर्थिक विकास है। उदाहरण जैसे कि कृषि क्षेत्र में गेहूं, धान जैसी फसलों में नए बीजों की खोज होने पर उत्पादन में अनेक गुना वृद्धि हुई है। कृषि क्षेत्र के अंदर गेहूँ और धान, चावल जैसी जो फसलें हैं उसमें नए बीजों की खोज होने से उत्पादन में क्या हुआ है, कई गुना वृद्धि देखने को मिली है। तो यह बात आर्थिक विकास दर्शाती है। और दूसरी तरफ जोत जमीन में वृद्धि होने से उत्पादन में वृद्धि हो तो उसे आर्थिक वृद्धि कहते हैं। तो दूसरी तरफ क्या देखा हमने कि जोत जमीन में वृद्धि होने से, यानी कि अगर नए बीजों की खोज हो रही है देश के अंदर, यहाँ पे हमने उदाहरण में कैसा देखा कि कृषि क्षेत्र के अंदर गेहूँ या धान जैसी जो फसलें हैं उसको उगाने के लिए कृषि को जो भी कुछ चाहिए उसके बदले में अगर नए बीजों की खोज होती है, जिससे क्या होता है कि जल्दी से फसलें उगा सकते हैं। तो ऐसे अगर नए बीजों की खोज होने पर क्या होती है, अनेक गुना वृद्धि होती है, यानी कि आर्थिक विकास अच्छी तरह हुआ है। और दूसरी तरफ ज़मीन में यह बीज डालने पर जो भी कुछ हमें प्राप्त होगा, जो फसलें प्राप्त होंगी उसमें क्या होगा, उत्पादन में वृद्धि होगी। यानी कि जो फसलें पहले कुछ मात्रा में जैसे सौ किलो ली जाती थी तो उसमें अब दो सौ किलो फसलें ली जाए, दो सौ किलो उत्पादन बढ़ेगा। तो इसी तरह उत्पादन में वृद्धि हो तो उसे आर्थिक वृद्धि कहते हैं।
विकसित और विकासशील देशों के संदर्भ में तीसरा है आर्थिक वृद्धि और आर्थिक विकास का अंतर विकसित और विकासशील देशों के संदर्भ में। तो देखते हैं कि विकसित और विकासशील देशों के संदर्भ में दोनों के बीच अंतर पाया जाता है। विकसित देशों की राष्ट्रीय आय में हुई वृद्धि आर्थिक वृद्धि कहलाती है। यानी कि विकसित देश जैसे कि जाप जापान है, अमेरिका है, चीन है, ये जो है वो विकसित देश है जिनका विकास हो चुका है, वो विकासशील नहीं है। उनके पास पूरी सभी तरह की टेक्नोलॉजियाँ हैं, हर एक व्यक्ति की जो प्रति व्यक्ति आय है वो भी बहुत ही अच्छी है। राष्ट्रीय आय जो है वो दूसरे देशों की तुलना में वो भी अच्छी है, तो आर्थिक वृद्धि कहलाती है। जबकि विकासशील देशों की राष्ट्रीय आय में हुई वृद्धि आर्थिक विकास कहलाती है। जैसा कि हमारा भारत जो है वो अगर आर्थिक राष्ट्रीय आय में अगर वृद्धि हुई है तो वो आर्थिक वृद्धि नहीं गिनी जाएगी, क्या गिनी जाएगी? आर्थिक विकास गिना जाएगा, क्योंकि हमारा भारत जो है वो विकासशील देश है इसलिए। अब हम देखेंगे विकासशील अर्थतंत्र के लक्षण। तो यानी हमारा जो भारत है वो विकासशील देश है, तो उसके अर्थतंत्र के लक्षण यानी कि विकासशील क्यों है, कौन कौन से लक्षण ऐसे हैं जिसके कारण हमारा भारत देश जो है वो अभी विकासशील है, विकसित हुआ नहीं है। जबकि अमेरिका, चीन, जापान जैसे जो देश है वो विकसित हो गए हैं, विकासशील नहीं है, उनका विकास बहुत ही अच्छी तरह हो गया है। तो क्यों? तो उसके कुछ लक्षण हैं, वो लक्षण आपको याद रखना है। तो सबसे पहले हम विकासशील अर्थतंत्र के लक्षणों की चर्चा करेंगे। तो विकसित अर्थतंत्र और विकासशील अर्थतंत्र प्रति व्यक्ति आय के आधार पर अलग किए जाते हैं। विश्व बैंक के 2004 के विश्व विकास लेख में 735 डॉलर से कम, क्या लिखा है यहाँ पर कि 735 डॉलर से कम प्रति व्यक्ति आय वाले देशों को विकासशील अर्थतंत्र के रूप में पहचाना जाता है। तो विकासशील अर्थतंत्र के लक्षण जो है वह नीचे दिए गए हैं। यहाँ पर एक बार फिर से देख लो कि विकसित अर्थतंत्र और विकासशील अर्थतंत्र प्रति व्यक्ति के आय के आधार पर अलग किए जाते हैं। विश्व बैंक 2004 के विश्व विकास लेख में क्या कहा गया है कि 735 डॉलर, ये जो है वो याद रखना है कि विश्व बैंक ने 2004 में कितने कितने से कम, तो 735 डॉलर से कम प्रति व्यक्ति आय वाले देशों को विकासशील अर्थतंत्र के रूप में, यानी कि समझ लो कि हमारा भारत जो है वो 735 डॉलर से भी कम आय रख आय वाला देश है। तो हम देखेंगे विकासशील अर्थतंत्र का पहला लक्षण, नीची प्रति व्यक्ति आय। नीची प्रति व्यक्ति यानी कि हर एक प्रति व्यक्ति की, यानी हर एक व्यक्ति की जो आवक है हमारे देश के अंदर, समझ लो कि पाँच जन का घर है हमारे देश में, पाँच का एक कुटुंब के अंदर पाँच व्यक्ति हैं, उसमें से सिर्फ एक या दो व्यक्ति कमा रहे हैं, तो उनकी जो आय है वो सालों से वो उतनी की उतनी ही है।
तो वो जो है वो उसकी जो नीची प्रति व्यक्ति आय है उसके कारण राष्ट्रीय आय में वृद्धि नहीं हो रही है। समझ लो कि कंपनी है जो दो साल से व्यक्ति को पगार नहीं बढ़ा रही है, यानी उतना कि उतना ये समझ लो कि कंपनी को कोई फ़ायदा हो रहा नहीं है। या तो फिर कंपनी का जो फ़ायदा है या तो कंपनी की जो इनकम है वो जितनी है उतनी है, ना तो उसमें वृद्धि हो रही है ना कम हो रही है। तो जिसके कारण क्या होता है कि राष्ट्रीय आय में ना ही वृद्धि दिखाई देती है और ना ही विकास। तो नीची प्रति व्यक्ति आय तो विकासशील देशों की राष्ट्रीय आय नीची होती है, जबकि जनसंख्या वृद्धि दर अधिक होने से प्रति व्यक्ति आय नीची रहती है। यानी विकासशील देश क्या होता है उसमें कि राष्ट्रीय आय नीची होती है। हमारा भारत देश जो है वो विकासशील है तो उसमें राष्ट्रीय आय कम होने से यह विकासशील है। और उसमें जनसंख्या वृद्धि दर, यानी कि जनसंख्या जो है हमारे भारत देश में वो वृद्धि, उसकी वृद्धि होती रहती है, परंतु प्रति व्यक्ति आय क्या होती जाती है उसके कारण नीचा होता होता जाता है। तो नीची प्रति व्यक्ति आय के कारण जीवन स्तर नीचा रहता है। दूसरा देखते हैं तो इसी तरह हमने पहला मुद्दा देखा कि नीची प्रति व्यक्ति आय जो है वो हमारे विकासशील अर्थतंत्र का एक महत्वपूर्ण लक्षण है, जिसके कारण भारत देश जो है वो विकासशील है। यानी कि जनसंख्या में वृद्धि होती है, परंतु प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि होती नहीं है। यदि अगर व्यक्ति पाँच हज़ार कमाता है और दो साल के बाद वो पंद्रह हज़ार कमाने लगता है, हर एक व्यक्ति की आय में वृद्धि हो, जनसंख्या की वृद्धि के साथ साथ प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि हो तो वो राष्ट्रीय आय में वृद्धि करने ही वाला है। पर हमारे देश में ऐसा नहीं है। राष्ट्रीय आय नीची है और जनसंख्या वृद्धि ज़्यादा है तो प्रति व्यक्ति आय भी क्या होगी? नीची ही होगी। अब जनसंख्या वृद्धि तो विकासशील देशों में जनसंख्या वृद्धि अधिक होती है। भारत देश जो है वो विश्व में दूसरे क्रम पर आता है जनसंख्या के मामले में। तो विकासशील देशों में जनसंख्या वृद्धि अधिक होती है। ऐसे देशों में जनसंख्या वृद्धि दर दो प्रतिशत अथवा उससे भी अधिक होता है। तो जनसंख्या वृद्धि को कंट्रोल में लाना, उसको काबू में लाना बहुत ही ज़रूरी है। अगर जनसंख्या वृद्धि होती रही और होती रही और राष्ट्रीय आय नीची हो, राष्ट्रीय आय नीची हो तो प्रति व्यक्ति आय भी नीची होने वाली है और देश का विकास जो है वो होने वाला नहीं है। तो कृषि क्षेत्र पर अवलंबन, तीसरा मुद्दा। तो विकासशील देशों में कृषि मुख्य आर्थिक प्रवृत्ति होती है। तो हमारा जो भारत देश है वो कृषि आधारित, कृषि प्रधान देश है, जो ज़्यादातर लगभग पचहत्तर प्रतिशत या सत्तर प्रतिशत लोग जो है वो कृषि पर आधारित है। तो कृषि कृषि मुख्य आर्थिक प्रवृत्ति होती है और देश के साठ टका, देश के कितने प्रतिशत?
तो देश के साठ प्रतिशत से भी अधिक लोग रोजगारी के लिए कृषि पर निर्भर रहते हैं। तो यहाँ पर हमने क्या देखा? कृषि पर अवलंबन। तो विकासशील देशों में मुख्य जो है वो आर्थिक प्रवृत्ति। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि विकासशील देशों में कृषि मुख्य आर्थिक प्रवृत्ति रहती है और देश के साठ प्रतिशत से भी अधिक लोग रोजगारी के लिए कृषि पर निर्भर रहते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि सत्तर प्रतिशत लोग जो है वो हमारे देश में कृषि पर आधारित है, यानी खेती उद्योग है, मत्स्य उद्योग है, पशुपालन उद्योग है, उससे जुड़े हुए हैं रोजगारी के लिए। तो विकासशील देश के अंदर साठ प्रतिशत से भी अधिक लोग रोजगारी के लिए कृषि पर निर्भर रहते हैं। देश की राष्ट्रीय आय में भी कृषि का योगदान लगभग पच्चीस प्रतिशत होता है। तो यानी राष्ट्रीय आय में कृषि का योगदान, तो दूसरी ओर जो आय है तो वो अगर लोग दूसरे कार्य से नहीं जुड़ेंगे तो राष्ट्रीय आय जो है वो बहुत ही कम होगी। चौथा हम देखेंगे आय वितरण की असमानता। चौथा हम देखेंगे आय वितरण की समानता। तो विकासशील देशों में आय तथा उत्पादन के साधनों का बंटवारा, उत्पादन के साधन तो जमीन, पूंजी, श्रम और का, तो उत्पादन के साधनों का बंटवारा कौन कौन से, तो जमीन, पूंजी, श्रम और उत्पादन। तो ये जो है वो अगर जमीन उत्पादन के जो साधनों का बंटवारा असमान होता है तो यह असमानता ग्रामीण तथा शहरी दोनों क्षेत्रों में होता है। देश के शीर्ष 20 प्रतिशत धनिक लोग राष्ट्रीय आय का 40 प्रतिशत हिस्सा रखते हैं और निम्न स्तर के 20 प्रतिशत गरीब लोग राष्ट्रीय आय का 10 प्रतिशत हिस्सा रखते हैं। तो इसी तरह आय वितरण की जो असमानता है वो भी विकासशील अर्थतंत्र का एक महत्वपूर्ण लक्षण है। अब है बेरोजगारी, यानी ये सबसे महत्वपूर्ण लक्षण है कि बेरोजगारी के कारण हमारा देश जो है वो विकसित होने की जगह विकासशील है अभी तक। तो शिक्षित बेरोजगार शिक्षित बेरोजगारी, प्रसन्न प्रच्छन्न बेरोजगारी, तो ऐसे कई प्रकार की छः से सात प्रकार की बेरोजगारियाँ हैं जिसके कारण व्यक्ति को रोजगार न मिलने पर देश की प्रति व्यक्ति आय जो है वो बहुत ही कम होती है और प्रति व्यक्ति आय कम होने पर राष्ट्रीय आय में वृद्धि नहीं हो पाती। तो देखते हैं बेरोजगारी विकासशील देशों का एक महत्वपूर्ण लक्षण है। तो इन देशों में बेरोजगारी का प्रमाण कुल श्रमिकों की संख्या के तीन प्रतिशत से भी अधिक होता है। इन देशों में बेरोजगारी भिन्न भिन्न स्वरूप तो इन देशों में बेरोजगारी भिन्न भिन्न स्वरूपों से, जैसे मौसमी बेरोजगारी। अब समझ लो कि बारिश की सीज़न है, उसमें बाढ़ आ जाने पर जो फ़सलें उगाई गई हैं, वो फ़सलें पूरी बारिश में बाढ़ आने पर पूरी फ़सलें खराब हो गई। तो जिससे क्या होगा, व्यक्ति बेरोजगार हो जाएगा, उसने जो मेहनत की है वो सारी मेहनत पर पानी फिर जाएगा। तो इसी तरह मौसमी बेरोजगारी, छुपी बेरोजगारी, औद्योगिक बेरोजगारी आदि पाई जाती हैं, जो लंबे समय की बेरोजगारी होती है। तो इसी तरह बेरोजगारी जो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण लक्षण है। अब है गरीबी। गरीबी जो है वो सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न है कि देश के अंदर गरीब व्यक्ति ज़्यादा होने पर या गरीब वर्ग की संख्या ज़्यादा होने पर देश जो है वो विकसित हो पाता नहीं है। तो गरीबी विकासशील राष्ट्र का लक्षण है, जो लोग अपनी प्राथमिक आवश्यकताएँ जैसे कि अनाज, कपड़ा, आवास, शिक्षा, स्वास्थ्य आदि पूरा नहीं कर सकते। यानी जो व्यक्ति के पास इतना भी पैसा नहीं है कि जो अपने खाने पीने के लिए अनाज, कपड़ा, आवास, शिक्षा और स्वास्थ्य के लिए पैसे निकाल सके या उन ज़रूरियातों को, उन आवश्यकताओं को पूरी कर सके, तो उसे क्या गिना जाता है, उसे गरीब माना जाता है। विकासशील देशों में विकासशील देशों में ऐसे लोगों की संख्या कुल जनसंख्या का लगभग तीसरा भाग होती है। तो इसी तरह विकासशील देश यानी हमारे भारत देश के अंदर समझो कि संख्या के कुल जनसंख्या का लगभग तीसरा हिस्सा, समझ लो कि एक करोड़ संख्या है, उसमें लोगों की संख्या का कुल जनसंख्या का तीसरा भाग, यानी कि हमारे भारत में अगर एक करोड़ की संख्या है, जनसंख्या है, तो उसमें तीस तीन करोड़ लोग, तीन तीस लाख लोग जो है वो कैसे हैं, गरीब गिने जाते हैं। तो ऐसे तीसरा भाग जो है वो क्या है, गरीबी रेखा के नीचे जीने वाला वर्ग है। अब देखते हैं द्विमुखी अर्थतंत्र। विकासशील देशों में अर्थतंत्र का स्वरूप द्विमुखी पाया जाता है। एक तरफ ग्रामीण क्षेत्रों में पिछड़ी कृषि पद्धति, पिछड़ी कृषि पद्धति यानी कि जो टेक्नोलॉजी द्वारा विकास, विकसित देशों के अंदर क्या होता है कि टेक्नोलॉजी से या अपने कुछ नए खोजों के द्वारा, नए संशोधनों के द्वारा वहाँ पद्धतियाँ कृषि में अपनाई जाती है या उद्योग धंधे के अंदर अपनाई जाती हैं। परंतु विकासशील देशों के अंदर कृषि पद्धति में पिछड़ी यानी कि जो पुराने समय से चली आ रही है, जो खेतों में बैल जोत के या तो फिर बीजारोपण करके जो फसलें उगाई जाती हैं, तो ऐसी पिछड़ी कृषि पद्धति, पुरानी यंत्र सामग्री यानी कि बैलों को ट्रैक्टर के साथ जोड़ के या तो फिर हल के साथ जोड़ के वो खेतों में जुताई होती है। तो इसी तरह पुरानी यंत्र सामग्री, रूढ़िचुस्त सामाजिक ढांचा, यानी कि कुछ जो परंपराएँ हैं, रीति रिवाजें हैं, उन्हीं के अनुसार चलना, तो कम उत्पादन इसीलिए पाया जाता है। जबकि दूसरी तरफ़ शहरी क्षेत्र में आधुनिक उद्योग, नई उत्पादन पद्धति, आधुनिक यंत्र तथा वैभवी जीवन शैली पाई जाती है। तो इसी तरह विकासशील देशों में अर्थतंत्र का स्वरूप जो है वह द्विमुखी यानी कि दो तरीके का पाया जाता है। तो जो गाँव का जो जीवन है, ग्रामीण क्षेत्र है, उसके अंदर पिछड़ी कृषि पद्धति है, पुरानी यंत्र सामग्री से वो लोग अपना जीवन गुजारते हैं और आवक आय जो है वो देश की राष्ट्रीय आय में वृद्धि करते हैं। और शहर के जो लोग हैं, वो शहरी क्षेत्र के लोग जो है वो आधुनिक उद्योग यानी कि नए नए कंपनियाँ को नई नई कंपनियाँ स्थापित करके उनमें राष्ट्रीय आय में वृद्धि करते हैं। तो नई उत्पादन पद्धति का उपयोग करते हैं, आधुनिक यंत्र सामग्री का उपयोग करते हैं और वैभवी जीवन शैली देखने को मिलती है, जबकि ग्रामीण क्षेत्र में ये सब दिखाई देता नहीं है। तो इसी तरह द्विमुखी अर्थतंत्र पद्धति विकासशील देशों में देखने को मिलती है। अब है मूलभूत अपर्याप्त सेवाएँ। तो मूलभूत अपर्याप्त सेवाएँ में विकास के लिए अनिवार्य मूलभूत सेवाएँ जैसे कि शिक्षा, परिवहन, संचार, बिजली, स्वास्थ्य, बैंकिंग आदि का ऐसे अर्थतंत्र में कम विकास होता है। यानी विकासशील देशों के अंदर और विकास के लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण क्या है? शिक्षा। अगर व्यक्ति शिक्षित होगा, उसके पास अच्छी नौकरी होगी, तो वो प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि करेगा, जिससे राष्ट्रीय आय में अवश्य ही वृद्धि होगी। तो शिक्षा, परिवहन यानी कि एक जगह से दूसरी जगह संदेशा पहुँचाने के लिए, लाने ले जाने के लिए जो चीज़ों का, जो साधनों का उपयोग होता है वह। तो परिवहन, संचार, बिजली, स्वास्थ्य, बैंकिंग आदि ऐसे अर्थतंत्र में कम विकास होता है, जिसके कारण हमारा देश जो है वो विकासशील रह जाता है। तो देश के विकास के लिए अवरोधक बनता है। तो देश के विकास कब होगा? जब शिक्षा, परिवहन, संचार, बिजली, स्वास्थ्य, बैंकिंग सेवा, इन सब का विकास अगर ज़्यादा प्रमाण में होगा तो देश के लिए यह अवरोधक, विकास के लिए अवरोधक बनेगा नहीं, बल्कि क्या होगा, देश जो है वो विकसित बनेगा। अब है लास्ट और अंतिम मुद्दा, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का स्वरूप। तो विकासशील देशों में विदेशी व्यापार का स्वरूप और ढांचा अलग-अलग पाया जाता है। ये देश मुख्यतः कृषि उत्पादनों, कृषि उत्पादकों और बगीचों की उपज तथा कच्ची धातुओं का निर्यात करते हैं। तो यहाँ पर हमने क्या देखा कि विकासशील देशों में विदेशी व्यापार का स्वरूप और ढांचा, विदेशी व्यापार का स्वरूप और ढांचा अलग-अलग तरीके से पाया जाता है। ये देश के मुख्यतः कृषि उत्पादकों और बगीचों की उपज, कच्ची धातुओं का निर्यात। कच्ची धातु में क्या आता है कि कोयला जो है वह कच्ची धातु है, जिसको कच्चा जो कोयला होता है वह किसके खाना पकाने के रूप में या किसी अन्य वस्तुओं में वो महत्व का रहता है। तो कच्ची धातुओं का निर्यात करते हैं। इस प्रकार के निर्यात की मांग कम होती है और भाव नीचा होता है। तो बगीचों की उपज और कच्ची धातुओं का निर्यात जो है वो विदेशों में ज़्यादा होने पर निर्यात की मांग कम होती है और भाव नीचा मिलने पर क्या होता है, राष्ट्रीय आय में वृद्धि होती नहीं है, जिससे निर्यात से आय कम होती है, जबकि आयात औद्योगिक उपज और यंत्र सामग्री का होता है। इन वस्तुओं का भाव अधिक होने से आयात के पीछे खर्च अधिक होता है। इस प्रकार विकासशील देशों के लिए विदेशी व्यापार की शर्तें प्रतिकूल होने से देश पर विदेशी कर्ज क्या होता है, बढ़ जाता है। यानी कि हम यहाँ से जो चीज़ें भेज रहे हैं वो भेज तो रहे हैं पर वहाँ मांग कम होती है, जिससे हमें भाव क्या होता है, वहाँ से विदेश से कम मिलता है। तो हमारा जो लाने ले जाने का जो खर्च है वो बढ़ जाता है और हमारे विदेशी कर्ज जो है वो क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। तो इसी तरह अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का स्वरूप जो है वो विकासशील अर्थतंत्र का महत्वपूर्ण और अंतिम लक्षण है। तो इस प्रकार विकासशील देशों के मुख्यतः ऊपर दिए गए कुल नौ लक्षण हैं। ये लक्षण विद्यार्थी मित्रों आपको बहुत ही याद एकदम कंपलसरी याद रखने हैं। ये प्र, ये प्रश्न जो है वो अवश्य ही पाँच मार्क के प्रश्न में पूछा जाता है कि विकासशील अर्थतंत्र के लक्षण कौन-कौन से हैं, बताइए। तो अब देखते हैं आर्थिक प्रवृत्ति और अनार्थिक प्रवृत्ति। तो आर्थिक प्रवृत्ति किसे कहते हैं? तो भारतीय अर्थतंत्र का परिचय प्राप्त करने से पहले हम आर्थिक और अनार्थिक प्रवृत्ति देख लेते हैं। आर्थिक तो आय प्राप्त करने या खर्च करने के उद्देश्य से की जाने वाली प्रवृत्ति को आर्थिक प्रवृत्ति कहते हैं। यानी कि आय प्राप्त करने के लिए या खर्च करने के उद्देश्य से जो प्रवृत्ति की जाती है उसे हम आर्थिक प्रवृत्ति कहते हैं। उदाहरण के तौर पर किसान, यानी वो किसान जो है वो आय प्राप्त करने के लिए, आय प्राप्त करने का एक महत्वपूर्ण व्यक्ति है जो हमारे देश की राष्ट्रीय आय में वृद्धि करता है। अगर किसान ही ना हो देश के अंदर तो खेती उद्योग जो है वो कैसा होगा, बिल्कुल बंद हो जाएगा। जो हमें अनाज प्राप्त करके देने वाला कोई व्यक्ति ही नहीं रहेगा। अगर अनाज नहीं होगा तो हम उस अनाज को खाएँगे किस तरह, खर्च कैसे करेंगे। तो इसी तरह आय प्राप्त करने और खर्च करने के लिए जो प्रवृत्ति की जाती है उसे आर्थिक प्रवृत्ति की, आर्थिक प्रवृत्ति कहते हैं। फिर है कारीगर, व्यापारी और शिक्षक। अगर शिक्षक अगर शिक्षा नहीं देंगे तो और भी व्यक्ति जो है वो शिक्षित नहीं होंगे और ना ही वो लोग आगे राष्ट्रीय आय में वृद्धि कर पाएँगे। तो शिक्षक आदि की प्रवृत्ति आर्थिक प्रवृत्ति कहलाती है। तो इसी तरह आर्थिक प्रवृत्ति में क्या होता है कि आय प्राप्त करने और खर्च करने के उद्देश्य से की जाने वाली प्रवृत्ति को आर्थिक प्रवृत्ति कहते हैं। अब देखते हैं अनार्थिक। तो जिस प्रवृत्ति का उद्देश्य आय प्राप्त करना या खर्च करना न हो, जिस प्रवृत्ति का उद्देश्य आय प्राप्त करना या खर्च करना कुछ भी ना हो, उस प्रवृत्ति को अनार्थिक कहते हैं। जैसे कि माता अपने बालक की देखभाल करती है तो क्या उसमें वो आय प्राप्त होती है, देश को कुछ फायदा होता है उससे? नहीं, वो तो एक माता का फर्ज है जो निभा रही है। उसमें ना ही कुछ खर्चा लगता है, ना ही उसे हम खर्च कर सकते हैं उसके प्रेम को या उसकी जो देखभाल है उसको, कि ना ही देश की राष्ट्रीय आय में वृद्धि होगी। तो ऐसी प्रवृत्ति जिसमें ना आय प्राप्त हो सके, ना हम खर्चा कर सके। तो माता अपने बालक की देखभाल करे, व्यक्ति समाज सेवा का कार्य करे, तो ये सब अनार्थिक प्रवृत्ति है जिससे देश को कुछ लाभ होने वाला नहीं है। तो मित्रों, यहाँ पर हमने जैसे कि देखा कि आर्थिक और अनार्थिक प्रवृत्ति, अब आता है भारतीय अर्थतंत्र का ढांचा। तो इसकी चर्चा मैं मैं अपने अगले वीडियो भाग दो के अंदर करूँगी। तो आगे की चर्चा आपको भी ध्यान से देखनी है और इस वीडियो को भी आपको ध्यान से देखकर लाइक और सब्सक्राइब दोनों करना है। तो इसी तरह इस वीडियो को आप ध्यान से समझें, देखें और सुने, ऐसी मैं आशा रखती हूँ। तो इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करती हूँ। आभार।